Good morning friends, welcome to live steno classes. अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएँ।
हमारी दुनिया वैसी जैसा हमारा मन। मन के शरीर पर क्रिया एवं शरीर की मन पर प्रतिक्रिया निरंतर होती रहती है। जैसा आपका मन, वैसा ही आपका शरीर। जैसा शरीर, वैसा ही मन का स्वरूप। यदि शरीर में किसी प्रकार की पीड़ा है तो मन भी क्लांत, अस्वस्थ एवं पीड़ित हो जाता है। वेदांत में यह स्पष्ट किया गया है कि समस्त संसार की गतिविधि का निर्माण मन द्वारा ही हुआ है। जैसी हमारी भावनाएँ, इच्छाएँ, वासनाएँ अथवा कल्पनाएँ हैं, तदनुसार ही हमें शरीर और अंग प्रत्यंग की बनावट प्राप्त हुई है। मनुष्य के माता-पिता, परिस्थितियाँ, जन्मस्थान, आयु, स्वास्थ्य, विशेष प्रकार के भिन्न शरीर प्राप्त करना स्वयं हमारे व्यक्तिगत मानसिक संस्कारों पर निर्भर है। हमारा बाह्य जगत हमारे प्रसुप्त संस्कारों की प्रतिच्छाया मात्र है। संसार अपने आप में न निकृष्ट है न उत्तम। सूक्ष्म दृष्टि से अवलोकन के पश्चात हमें प्रतीत होता है कि ये वैसा ही है जैसी प्रतिकृति हमारे अंतर जगत में विद्यमान है। हमारी दुनिया वैसी ही है जैसा हमारा अंतःकरण का स्वरूप। भलाई, बुराई, उत्तमता, निकृष्टता, भव्यता, कुरूपता मन की ऊँची नीची भूमिकाएँ मात्र हैं। हमारे अपने हाथ में है कि हम चाहे ईर्ष्या, द्वेष, स्वार्थ की भट्टी में भस्म होते रहें और अपना जीवन शूलमय बना लें अथवा सद्गुणों का समावेश कर अपने अंतःकरण में शांति स्थापित करें। ज्ञान योग की एक सुलभ साधना। दुनिया में लक्ष्मी, विद्या, प्रतिष्ठा, बल, पद, मैत्री, कीर्ति, भोग, ऐश्वर्य आदि को बड़ा फल माना जाता है। ये सब ज्ञान रूपी वृक्ष के फल हैं। ज्ञान के अभाव में इनमें से एक भी वस्तु प्राप्त नहीं हो सकती। परमार्थ के लिए ज्ञान से बड़ी और कोई वस्तु नहीं है। भूखे को दो रोज भोजन करा देने से सदा के लिए उसका भला नहीं होगा। उसे कोई ऐसी राह दिखानी होगी जिस पर चलकर वो स्वयं जीविका उपार्जन कर सके।
बीमारी दवा से अच्छी भी हो जाए तो भी निरोगता के लिए स्वास्थ्य संबंधी ज्ञान आवश्यक है। दवा के आधार पर सदा के लिए किसी का रोग नहीं जा सकता, पर ज्ञान के आधार पर बिना दवा के भी रोग अच्छा हो सकता है और सुंदर स्वास्थ्य तथा दीर्घ जीवन प्राप्त हो सकता है। चिंता, तृष्णा, लोलुपता, कामुकता, उद्वेग, क्रोध, शोक, घबराहट, निराशा सरीखी भयंकर मानसिक अशांतियाँ जो जीवन को भाररूप और नारकीय बनाए रहती हैं, ज्ञान द्वारा ही शांत हो सकती हैं। तीनों लोकों की संपदा मिलने से भी उपरोक्त अग्नियाँ बुझ नहीं सकती, बल्कि और उल्टी बढ़ती हैं। उन्हें बुझाने वाला एकमात्र पदार्थ ज्ञान ही है। सांसारिक और पारलौकिक शांति की कुंजी ज्ञान ही है। तुच्छ मनुष्य इसी के बल से महापुरुष और महात्मा बनते हैं। दूसरों की सेवा सहायता करने वाली इससे बड़ी और कोई वस्तु नहीं। कर्म की स्वतंत्रता। समस्त योनियों में से केवल मनुष्य योनि ही ऐसी योनि है जिसमें मनुष्य कर्म करने के लिए पूर्ण स्वतंत्र है। ईश्वर की ओर से मन, बुद्धि, चित्त, अहंकार आदि इसलिए प्रदान किए गए हैं कि वो प्रत्येक काम को मानवता की कसौटी पर कसे और बुद्धि से तोलकर मन से मनन करके इंद्रियों द्वारा पूरा करे। मनुष्य का यह अधिकार जन्मसिद्ध है। यदि वो अपने इस अधिकार का सदुपयोग नहीं करता तो वो केवल अपना कुछ खोता ही नहीं है, बल्कि ईश्वरीय आज्ञा की अवहेलना करने के कारण पाप का भागी भी बनता है। कर्म करना मनुष्य का अधिकार है, परंतु इसके विपरीत कर्म को छोड़ देने में वो स्वतंत्र नहीं है। किसी प्रकार भी कोई प्राणी कर्म किए बिना नहीं रह सकता। ये हो सकता है कि जो कर्म उसे नहीं करना चाहिए, उसका वो आचरण करने लगे। ऐसी अवस्था में स्वभाव उसे जबरदस्ती अपनी ओर खींचेगा और उसे लाचार होकर यंत्र की भांति कर्म करना पड़ेगा। गीता में भगवान ने कहा है, यदि तू अज्ञान और मोह में पड़कर कर्म करने के अधिकार को कुचलेगा तो याद रख कि स्वभाव से उत्पन्न कर्म के अधीन होकर तुझे सब कुछ करना पड़ेगा। ईश्वर सब प्राणियों के हृदय प्रदेश में बसा हुआ है और जो मनुष्य अपने स्वभाव तथा अधिकार के विपरीत कर्म करते हैं, उनको ये माया का डंडा लगाकर इस प्रकार घुमा देता है, जैसे कुम्हार चाक पर चढ़ाकर एक मिट्टी के बर्तन को घुमाता है।
जिंदगी में आनंद का निर्माण करो। उठो, अपने चारों ओर नवजीवन के बीज बो, पवित्रता के वातावरण का निर्माण करो। यदि तुम दूसरों को धोखा दोगे, झूठ बोलोगे, षड्यंत्र रचोगे, ठगोगे, तो इससे अपने आप को ही पतित बनाओगे, अपने को ही छोटा, तुच्छ और कमीना साबित करोगे। किसी दूसरे का अपनी सारी शक्तियां लगाकर भी तुम अधिक अनिष्ट नहीं कर सकते, परंतु इन हरकतों से अपना सर्वनाश जरूर कर सकते हो। ईमानदारी पर कायम रहो और उचित साधनों से अपनी उन्नति के लिए प्रयत्न करो। अपनी ताकत को संसार के सामने प्रकट करो, क्योंकि बलवानों को ही सुखी और उन्नतिशील जीवन जीने का अधिकार है। यदि अपनी शक्ति का कोई सबूत पेश नहीं कर सकोगे तो दुनिया तुम्हें एक असहाय, अनाथ, दुर्बल और अभागा समझेगी और तुम्हारे नाम के साथ बेचारा की उपाधि जोड़ देगी। इसलिए मैं कहता हूं कि संघर्ष करो, जीवित रहने के लिए संघर्ष करो, अपने अधिकारों को प्राप्त करने और उनकी रक्षा के लिए संघर्ष करो। विश्वास रखो, इस आत्मोन्नति के धर्म युद्ध में तुम्हें वो आनंद मिलेगा जो दुनिया की और किसी चीज से नहीं मिल सकता। जीवितों की भांति जीवित रहने के चंद घंटे मुर्दा जिंदगी के हजार वर्षों से बेहतर हैं। मृत्यु का भय दूर कर दीजिए। मृत्यु से मनुष्य बहुत डरता है। इस डर के कारण की खोज करने पर प्रतीत होता है कि मनुष्य मृत्यु से नहीं, वरन अपने पापों के दुष्परिणामों से डरता है। देखा जाता है कि यदि मनुष्य को कहीं कष्ट या विपत्ति के स्थान में जाना पड़े तो वो जाते समय बहुत डरता और व्याकुल होता है। मृत्यु से मनुष्य इसलिए घबराता है कि उसकी अंतःचेतना ऐसा अनुभव करती है कि इस जीवन का मैंने जो दुरुपयोग किया है, उसके फलस्वरूप मरने के पश्चात मुझे दुर्गति में जाना पड़ेगा। जब कोई व्यक्ति वर्तमान की अपेक्षा अधिक अच्छी, उन्नत और सुखकर परिस्थिति के लिए जाता है तो उसे जाते समय कुछ भी कष्ट नहीं होता, वरन प्रसन्नता होती है। जो लोग अपने जीवन को निरर्थक, अनुचित और अनुपयोगी कार्यों में खर्च कर रहे हैं, वे लोग मृत्यु से उसी प्रकार डरते हैं जैसे बकरा कसाई खाने के दरवाजे में घुसता हुआ भावी पीड़ा की आशंका से डरता है। यदि आप मृत्यु के भय से बचना चाहते हैं तो अपने जीवन का सदुपयोग करना, अपने कार्यक्रम को धर्ममय बनाना आरंभ कर दीजिए। ऐसा करने से आपकी अंतः चेतना को ये विश्वास होने लगेगा कि भविष्य अंधकारमय नहीं वरन प्रकाशपूर्ण है। जिस क्षण ये विश्वास हृदय में हुआ, उसी क्षण मृत्यु का भय भाग जाता है। तब वो शरीर परिवर्तन को वस्त्र परिवर्तन की तरह एक मामूली बात समझता है और उससे जरा भी डरता या घबराता नहीं।
ज्ञान की उपासना कीजिए। ज्ञान से ही मनुष्य संसार में सुख पाता है और इसकी कमी से बंधन में आकर दुख उठाता है। जिसका ज्ञान पूर्ण है, सफलता उसका ही साथ देती है। ज्ञान में दोष आने से असफलता की बहुलता से मनुष्य दुखी रहा करता है। इस संसार में ज्ञान से बढ़कर कोई भी पवित्र वस्तु नहीं है। ये आत्मा का स्वाभाविक गुण है। परमात्मा ज्ञान स्वरूप है। जब ज्ञान के प्रकाश से अज्ञान का अंधकार दूर हो जाता है, तब जन्म मरण के बंधनों से रहित हो मनुष्य मुक्ति मार्ग का यात्री बन जाता है। ऐसा ज्ञानवान पुरुष सब अवस्थाओं में अपने आप को परमात्मा को अर्पण कर देता है। हम बाह्य विषयों में जिस सुख को ढूंढना चाहते हैं, वो वस्तुतः अपने अंदर ही है। संसार के प्रत्येक भावों की परीक्षा करना, सत असत की यथार्थता पहचान, अपने उपयोग की वस्तुएं ग्रहण करना तथा अनुपयुक्त का त्याग, ये सब ज्ञान से ही संभव है। यह ज्ञान स्वाध्याय और सत्संग से प्राप्त होता है। सदग्रंथों का अध्ययन करते रहना तथा ज्ञानियों का सत्संग समय और सुविधा के अनुसार प्राप्त करना मनुष्य जीवन को सुधारने के लिए अत्यावश्यक है। जिस समाज या देश में यथार्थ ज्ञानियों की जितनी ही अधिक संख्या होगी, उसकी उतनी ही अधिक आत्मोन्नति हो सकेगी और वही अभीष्ट लक्ष्य को प्राप्त होगा।